यो दोस्तों कैसे हो तुम लोग तुमने आज तक बहुत सारे एनिमल को देखा होगा जैसे की एक खतरनाक सा डाइनासोर एक खतरनाक सी ब्लू वेल लेकिन आज के दिन हम लोग कुछ ऐसे एनिमल को देखने वाले हैं जो की एक डाइनासोर और एक वेल से भी जादा खतरनाक ह तो चलो सुरू करते हैं ओल राइट दोस्तों हम लोग अपने समुद्री दुनिया में आज चुके हैं हमारे सामने एक मचली है और उसके पीछे एक सी डाइवर है लेकिन एक सेकिंड सामने कुछ तो है ओ मैन ये कितना ख़धरनाक था यार यहां पे एक कौर मचली है और उसके सामने एक डाइवर है ओके ओके यह सारे काफी खतरनाक है चलो तो यहां समुद्र के अंदर एक गड़ा है और यहां आसपास सी डाइवर है वहाँ पे एक आख है यो मैन ओके एक सार्क है सार्क कहां गया कहां गया ओके तो यह एक एक्विरियम के अंदर का सीन है यहां पे काफी सारे एक्वेटिक एनिमल है तो हम लोग अपनी आखे खुली रखना कहीं कुछ भी हो सकता है ओके वो क्या था या रुको अच्छे से हम लोग देखते है यो इसके चार पैर है और यह काफी डेंजरस है एक को और सा मुद्र का सीन पानी के काफी ज़्यादा अंदर सामने के तरफ एक सी डाइवर है यह क्या है इतना बड़ा सा हाथ आया और पकड़ लिया एक और पानी के अंदर का सीन एक बंदा एक डाइविंग वाले चीच के उपर है अरे यार इसकी आँखें देखो खतरनाक भाई खतरनाक यहाँ सामने पे एक सी मॉंस्टर है ओ डाइवर बचके भाग भाग वहाँ से अरे रुका क्यों है यार मर गया गया वो ओके यहाँ पे एक और सी एनिमल है उसके सामने डाइवर है यहाँ पे कितने सारे वैसे एनिमल है और उपर भी एक था यह एक हेलिकॉप्टर से लिया गया सीन है सामने पे एक सीप है जिसे क्रैकन खाने की कोसिस कर रहा मुझे इस मॉंस्टर का नाम पता है इसका नाम क्रैकन है ओके वो पुरी सीप खतम जाएगी यार यह क्रैकन का साइज काफी जादा बड़ा है ओके एक और बहुत बड़ी सी मचली उसके बगल में एक नॉर्मल सी डाइवर पानी के अंदर अद्रिस से हो गई और ओ मैन ओल राइट दोस्तो यह एक लेक का सीन है लेकिन एक सिकिंड सामने एक बच्चा मंच्टर है कहां गया वो ओ सही है चलो अगली वीडियो को देखते हैं सामने तेजी तेजी से दर्वाजा नौक हो रहा ओ मैन ये खतरनाक सा भुताहा मेढक है ओके वो भाग गया अरे पागल तु दर्वाजा क्यों खोला हमें कभी भी ऐसे सिच्वेशन में दर्वाजा नहीं खोलना चाहिए चलो दोस्तो तो ये एक घर का सीन है और बाहर के तरफ एक जाइंट सा सेंटा क्लॉस है एक बंदा खिड़की से जहांक रहा अरे उसने देख लिया ओल राइट ये हमारी अगली वीडियो है इसके अंदर एक बच्चा एक विरियम के सामने जहांक रहा चलो आगे देखते हैं यहाँ पे काफी सारी मचलिया और सारक है लेकिन उसके सामने एक कितना बड़ा सा सी मॉन्स्टर हमारे सामने एक और सांदार वीडियो चलो इसे भी चेक आउट करते हैं यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा सबमरीन है मेरे ख्याल से और उसके पास में एक सी डाइवर ओके कुछ आवाज तो आ रही है हमें अरे वो तो उसके बलेड से कट गया यहाँ पे एक सबमरीन है ओके देखते हैं क्या होता है अवाज तो आ रहा है कुछ अरे भाई एक सार्कती ओ मैन अभी तक हमने जितनी वीडियो देखी उसमें सबसे खतरनाक यह है यार यह कितना डेंजरस है यार तू कैसे देख रहा है सी डाइवर वहाँ से भागता क्यों नहीं यार यह कितना क्रीपी है गया हमारे सामने एक कौर सबमरीन और उसके पीछे एक सी डाइवर है ओके उसने कुछ मिसाईल लॉंच किया सायद हाह इसे क्या ही होगा सर यह एक तरह का अक्टोपस है भाई साहब इसका नाम चूथूलू है चलो तो यह रहा हमारा अगला फुटेज सामने से एक और सी मॉंच्टर आया और सबमरीन को डिश्ट्रॉई कर दिया ओके एक और सी मॉंच्टर और उसके सामने एक सबमरीन है भाग भाग टाटा बाई बाई हो गया वो सबमरीन पुरा डिश्ट्रॉई और यह यार दोस्तों यह देखो मुझे अभी क्या मिला है इस मॉंच्टर का नाम है ब्लूप और यह मॉंच्टर इस पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा बड़ा है ऐसा भी कहा जाता है कि यह मॉंच्टर अभी भी एक्जिष्ट करता है हम लोग फिर से समुद्र के काफी जादे गहराईयों में हैं सामने से एक एक्क्वेटिक होर्स आ रहा भाग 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 जल्दी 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 गया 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 अरे यार चलो यार दोस्तों तो तुम लोग देख सकते हो हम लोग पानी के अंदर हैं यहाँ पे प्यारी प्यारी सी मचलियां एक सिकिंड सामने कुछ है न दो आखे है एक मुँ दिख रहा अरे बाप रे यार ये कितना ख़तर नाक है उसकी उपर एक पूँच जैसा कुछ था हम लोग अभी एक वीडियो देख रहे है जिसका टाइटेल है इसकेरियेस्ट थिंग्स फाउंड इन ओसियंस ओके अंडर वाटर रोमन सीटी मैं तुम्हें बता देना चाहता हूँ ये सारी चीज़ें बिल्कुल रियल है ओके ये तो काफी अमेजिंग है 22 बिलियन डॉलर इन गोल्ड बापरे हम लोग कितने जादा अमीर हो थे अगर ये सारा पैसा हमारे पास होता चलो दोस्तों कैसा लगा तुम्हें आज के सारे सी एनिमल और मॉंस्टर को देखके यार आज पक्का मुझे नीद नहीं आने वाली चलो कोई नी आज की वीडियो के लिए बस अतना ही था तब तके लिए पीस